कि जो समाज अपनी औरतों को इज़त नहीं दे सकता, उसे अपने आपको इंसानी समाज कहने का कोई हख नहीं है, एकदम डारेक बोलू, दिल से बोलू, आज अपने एक इंसान होने पर शरम सी आ रही है, एक प्यारी सी छोटी सी छुटी बिताए अपने फैमली के साथ केप उनसे लोटा, बहुत मन से आप सभी को नए साल की मुबारबाद दी, अपनी बेटी को गोध में उठाए, एरपोर्ट से निकली रहा था कि टीवी पर कुछ न्यूज आ रहे थी, वहाँ नजर पड़ी, बैंगलोर में नए साल के जशन में कुछ लोगों का वैशियत सा ना उड़तों को इज़त नहीं दे सकता, उसे अपने आपको इंसानी समाज कहने का कोई हख नहीं है, और सबसे ज़्यादा शरम की बात पता क्या है, कुछ लोग रहा चलते किसी लड़की की हैरस्मेंट को भी जस्टिफाई करने की आउकात रखते हैं साले, लड़की ने जोटे, आपकी सोच है, भवान न करे जो बैंगलोर में हुआ है, वो कभी आपके बहन, आपकी बेटी के साथ हो, ये बत्तमिजी करने वाले लोग किसी दूसरे प्लानेट से नहीं हैं, ये हमारे यहां से ही हैं, आपके और मेरे जैसे घरों से ही हैं, हम सब के बीच में ही दरिंदे, अभी भी वक्त है, सुधर जाओ, याद रखना, जिस दिन इस देश की बेटी ने पलट के जवाब दिया न, अगर तुमारी अकल ठिकाने आजाएगी, अकल ठिकाने नहीं, सुधरोंगे तो बात भूल जाओ, सीधा उपर सिधार जाओगे, और लड़कियों से मैं कुछ कहना चाहूँगा, लड़कियां किसी भी तरह लड़कों से अपने आपको कमजोर मत समझना, अपनी सुरक्षा के लिए पूरी तरह काबिल बन सकती हैं, ऐसी छोटी और आसान टेक्नीक्स हैं लड़कों को संभालने के इन मार्शिल आट में, किसी के बाप में दम पर आपको कोई ग्यान देने की कोशिश करें ना तो उसे कहना कि अपनी अड़्वाइस को अपने पास रखें, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे, तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और हमारी वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए, और कम से कम नहीं है, बस अलर्ट रहो, सर्फ डिफेंस सीखो